तो आज के से वीडियो में हम डिसक्स करने वाले है क्लास 10th साइंस के चैप्टर नमबर फरस्ट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है केमिकल रियक्शन्स एन इस टाइप्स इस वीडियो में हम बेसिकली केमिकल रियक्शन्स और उसके टाइप्स को हैं थोड़ा सा प्रीबियस क्लासिस के विज़ेना चाहूंगा इस से पहले आप लोग लोग वेन केमिकल चेंजी के बार में या shape में इन तीनों में अगर या इन तीनों में या appearance ठीक है अगर हमारे पास इन चीजों में change आ रहा है तो उसको हम कहते है physical change और physical change कैसे होते है reversible change ठीक है for example मेरे पास एक pencil है ठीक है pencil को मैं तोड़ के अगर उसके दो टुकड़े कर दो तो क्या हो गया pencil जो है पहले एक थी अब कितने हो गई दो हो गई मतलब physically वो क्या हो गई चेंज हो गई फिसिकली वो चेंज हो गई ठीक है अब मैं क्या कह रहा हूँ physical changes जो है reversible होती अब जो मैंने दो टुकड़े किये pencil के इनको मैं दोवारा जोड़के जो है दोवारा जोड़के फिर से एक pencil बना सकता हूँ मतलब जैसे पहली थी वैसी उसको दोवारा बना सकता हूँ ठीक है तो ऐसे changes को हम कहते है physical change physical change में क्या होगा change सिर्फ और सिर्फ color shape या size में आएगा ठीक है internally कोई भी change नहीं आएगा पहले pencil जब मैंने नहीं तोड़ी थी तब भी वो pencil थी जब मैंने उसको तोड़ दिया वो तब भी pencil है ठीक है ना मतलब internally कोई change नहीं हुआ ऐसे change को हम कहते है physical change और वो होते है reversible मतलब उनको reverse किया जा सकता है ऐसे changes को ठीक है on the other hand कुछ change हमारे पास होते है chemical change ठीक है chemical change हम किने कहते है chemical change वो वाले change होते है जो हमारे पास होते है irreversible ठीक है irreversible मतलब जिनको जो अगर जो change अगर हो गए उनको दवारा फिर में first form में नहीं ला सकता हूँ ठीक है तो chemical reaction कौन से change होगे chemical reaction में हमारे पास internal change होगे और ये जो है irreversible होते है ठीके ना for example माल लेज़े हमारे बास iron का एक टुकड़ा है ठीके iron जैसे ही बारिश पढ़ जाती है माल लेज़े हमारे बास एक iron का टुकड़ा था बारिश पढ़ गई ठीके बारिश पढ़ने के बाद उस iron के टुकड़े पार अगर आप देखोगे तो उसके उपर जो है brown color की layer चड़ जाती है ठीके ना जब iron के उपर water मिल जाता है in the presence of air तो उसके उपर जो है brown color की coating चड़ जाती है मतलब एक brown color की layer चड़ जाती है जिसको हम कहते rust ठीके तो यह rust किस से मिलके बनी rust जो है हमारी iron से मिलके बन गई iron water और air इन से मिलके ही rust बनी मतलब iron ही किस में convert हो गया rust में convert हो गया अब यहाँ पर देखिए पहले था वो iron अब क्या बन गया वो अब rust बन गया अब कोई अलग ही compound बन गया वो ठीके ना तो ऐसे changes को हम कहते है candle को अगर आप जलाते हो तो जैसे ही candle जलती रहती ही जलती रहती है लास्ट में क्या हो जाता है वो दुआ मनके सारी की सारी उड़ जाती है और candle हमारे पास खतम हो जाती है मतलब यह भी क्या है candle का जलना भी एक chemical reactions ही है ठीक है यह भी एक chemical reaction ही है ठीक है इसमें भी हमारे पास chemical चेंज होता है मतलब पहले ये होती हैं केहां आप आप देखते हैं हैं कैमिकल रियक्शन ग्वार जाता है और डी आपको पता लगा कि क्या है और के इंचिए में में बहुंद का डी एक्सृनल हो जाएगी ऑद्गेमार यह चेंजिघ मंतल़ गैलरचेफ chemical reactions क्या है so guys chemical reactions वो वाले कुछ event है ठीक है chemical reaction हम उने events को कहते है जो chemical changes को लाते है ठीक है ना वो वाले events the events which brings the chemical changes are known as chemical reaction ठीक है मतलब वो वाले events वो वाले events जिनकी भजा से एक chemical change हो पाता है उसको हम कहते है chemical reactions ठीक है तो इसकी definition हम यहाँ पर लिख लेते है पहले इसकी definition लिख लेजिए आप chemical reactions की ठीक है chemical reactions हम किने कहते है the reactions the events the events that brings the chemical changes are known as chemical reactions मतलब वो वाले event जिनकी भज़ा से एक chemical reactions हो पाते है उनको हम कहते chemical reactions वो बाले events जिनकी वज़ए से chemical change हो पाते हैं उनको हम क्या कहते है chemical reactions अब हम यहाँ पर देखेंगे कि chemical जो यह हमारे पास chemical reactions है कितने टाइप की होती है तु गाइस जो यह chemical reaction अब हमें के करके इंको discuss करेंगे अब आपको ध्यान से देखना है यहां पर तो जो यह हमारे पास chemical changes है chemical reactions है chemical reactions हमारे पास basically four types की होती है कौन-कौन सी होगी First हमारे पास होगी Combination Reaction Second हमारे पास होगी Combination Second हमारे पास होगी Decomposition Reaction Third हमारे पास होगी Displacement Reaction और Fourth हमारे पास होगी Double Displacement Reaction अब एक एक करके हम इनको Discus करेंगे तो अब आपको ध्यान से देखना है काफी important है ये है important भी है और काफी आसान भी है अब एक एक करके इनको discuss करेंगे chemical reaction का आपको पता लगे है chemical reaction क्या है the events that brings the chemical changes are known as chemical reactions so चार टाइफ है chemical reaction के so first हम first type हम discuss करते है पहले first type हमारे पास है first type हमारे पास है combination reactions so guys यहाँ पर नाम सही हमें पता लग रहा है combination reactions combination reactions कौन सी reaction होती है पहले समझ ले लिजेए इनको combination reactions वो वाली reactions होती है जिन में दो या दो से जादा reactant मिलकर single product बनाते है ठीक है अब एक बाद आपको यहाँ पर याद रखनी है जो चीज हम यहाँ पर right hand side जो हम इस side लिखेंगे जो हम इस side लिखेंगे उसको कहा जाता है reactant ठीक है जो चीज हम यहाँ पर arrow के arrow के left side में जिस चीज को लिखा जात उसको हम कहते product तो यह आपको याद रखना है जो original चीज हमारे पास है उसको हम कहते reactant जिस और इस reactant में change होके जो last में जो चीज हमारे पास बनती है उसको हम कहते product ठीक है इस side हम इसको हम कहते reactant reactant और इसको हम कहते है product इसको हम कहते है product तो ना हमसे बता लग रहा है कि combination reactions combination reactions कौन सी है combination reactions वो वाली reactions होती है जिन में दो या दो से ज़ादा reactant मिलकर एक single product बनाते है इस तरह से a plus b plus c यह 3ों मिलके जो है यह 2 भी हो सकते है तीन भी हो सकते है चार भी हो सकते है लेकिन product बनना चाहिए हमारे पास single product हमारे पास बनना चाहिए single माहन लिए यह लिखे है z थ्क है इस तरह से यहاंपर देखे combination reactions कौन सी है combination reactions वो वाली reactions होती है जिन में 2 या 2 से ज़ादा reactant मिलकर एक single product याद बनाते है ठीक है यहाँ पर आपको 2 चीज़े याद रखने combination reactions में reactant 2 से ज़ादा कितने भी हो सकते है लेकिन product हमारे पास only single होगा ठीक है जो मतलब हमारे पास चीज़ बनेगी ठीक है यहाँ इसको आप इस तरह समझ सकते हो जिस चीज़ से आप बना रहे हो वो आप कितनी भी ले सकते हो ठीक है लेकिन जो चीज़ आपके बार आप बनेगी वो single बनेगी ठीक है यह सिर्फ और सिर्फ Z product हमारे पास बनेगा product सिर्फ और सिर्फ Z बनेगा अब reactant आप कितने भी ले सकते हो ABCD जो भी आपको लेना है आप कितने भी ले सकते हो लेकिन product हमेशा कितना क्या बना चाहिए single बना चाहिए ठीक है तो ऐसी reactions को हम कहते है combination reactions ठीक है इसको लिख लेते हैं पहले ठीक है what are combination reactions definition ठीक है is कि the reactions the reactions in which two or more than two reactants combine to form a new, to form a single, इसके जग आप single कर देजिए, to form a single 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 product, are known as combination reactions, आपर, are known as combination reactions, ठीक है, अब इसका एक टाय, एक्जेंपल हम ले लेते हैं, एक्जेंपल इसका ले लेते हैं, यहाँ पर हम इस तरह से देखेजिए, for example, cao calcium oxide, plus, यह हम solid लेते हैं, ठीक है, plus h2o, यह liquid है, इन दोनों को जब मैं combine करवाता हूँ, कोई climb और water हो, तो हमारे बास मिल जाता है cao h, एक एक्जेंपल भी आपको याद रखना, definition के साथ एक एक्जेंपल आपको याद होना चाहिए, aqueous, तो यह जो reaction आप देख रहे हो, यह जो reaction आप देख रहे हो, यह example है हमारे पास combinations की, यह example है combination reaction की, यहां पर देखिए, एक reactant ये हमारे पास है एक reactant ये हमारे पास है ठीक है दो reactant थे हमारे पास दो reactant मिलके यहाँ पर देखे कितना क्या बन रहा है CAOH2 यहाँ पर तो सिर्फ पर सिर्फ यही बन रहा है AQ, AQ का means AQ means aqueous ठीक है, AQ means यह aqueous है, ठीक है, मतलब दो reactant थे, दो reactant मिलके कितने product बना रहे है, single product बना रहे हैं, तो अगर हमारे पास, यह मारे पास 2 था, 2 से जाधा भी हो सकते हैं, वो बार reaction जिसमें 2, यह 2 से जाधा reactant मिलके, एक single product बनाते हैं, उसको हम कहते है, combination reactions, ठीक है, तो यह हमने देख लिया कि combination reactions कौन सी होती है, ठीक और यहां पर भी देखिए यहां पर हमारे पास क्या है oxygen यह carbon is solid carbon और oxygen मिलक़ किया बना है co2 अब दो रीक्देंट थे एक carbon था एक oxygen था टीके प्रोड़ोक्ट कितें हम बना और ऐक हीन बना तो एसी re parchment को हम क्या कहते है जिसफ्मे जिसमें शब्ड़ो mena single product बनता है उनको हम कहते है combination reactions ठीक है उनको हम कहते है combination reactions बिल्कुल simple है अब दूसरे type पर हम आते हैं दूसरा जो इसका type है तो दूसरा type हमारे पास आता है decomposition reaction दूसरा type हमारे पास आता है decomposition reaction decomposition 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 Reactions यह क्या है यह बिल्कुल Exact Ultra है Combination Reaction का Decomposition Reactions कौन सी होती है Decomposition Reactions वो वाली Reactions होती है जिन में एक single product टूट कर Zweim Decomposition Reaction हमारे पास वो वाली Reaction होती है जिन में हमारे पास एक एक सिंगल र्य क्डेंट तूटकर दो यह दो से जाधा product बनाता है बिल्कुल मतलब जो हमारे पास first था जैसे हमारे पास the combination reaction था बिल्कुल उल्टा ही है combination reaction में क्या हो रहा था दो यह दो से जाधा reactant मिलके एक single product बना रहा है यहाँ पर उल्टा हो रहा है, यहाँ पर एक सिंगल रियक्टेंट, मतलब जो चीज हमारे पास यहाँ पर दी होगी, वो हमारे पास यहाँ पर जादा दी होगी, ठीक है, यहाँ पर रियक्टेंट हमारे पास जादा दिये होगे, रियक्टेंट हमारे पास एक दिया होगा, प C plus C ठीक है अब यहां पर देखिए reactant कितना था हमारा पास सिर्फ फर सिर्फ एक reactant था ठीक है product कितने बन रहे हैं एक से जाधा product बन रहे हैं ठीक है ऐसी reactions को हम कहते है decomposition reactions जिसमें decomposition reactions कि रूको कहेंगे decomposition reactions are those reactions in which a single reactant in which a single reactant in which a single reactant breaks to form two or more than two products ठीक है तो इसकी definition यह आपर लिख लेते हैं हम पहले example इसका बाद में देखेंगे example इसका बाद में देखेंगे decomposition reaction कौन सी है the reactions the reactions in which a single reactant breaks to form single reactant breaks to form two or more than two products two or more than two products are known as are known as decomposition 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 reactions reactions मतलब वो वाली reaction जिसमें एक compound break करके दो या दो से जादा एक reactant हमारे पास तूट कर दो या दो से जादा हमारे पास reactant product बनाएगा एक reactant इक दो या दो से जादा प्रोड़क्ट बनाएगा एक एक इसका एक इसका इसकाड़ी कर्द कर्द का एक इसको इसको जब हम heat करते हैं तो हमें मिलता है calcium oxide यह होता है हमारे पास solid form में plus co2 यह होता है हमारे पास gases form में अब यहाँ पर देखिए reactant कितने दिये हमारे पास only single reactant दिया है product कितने बने हमारे पास एक से ज़्यादा reactant बने यहाँ देखिए दो बने यह ज़्यादा भी बन सकते है यह depend करेगा यहाँ पर हमारे पास reactant कौन सा दिया है ठीक है लेकिन यह example किसका है यह decomposition reaction का example है क्योंकि यहाँ पर reactant हमारे पास single दिया है product हमारे पास 2 बने यहाँ पर देखिए 2 बने यहाँ पर reactant 1 product हमारे पास 2 बने ठीक है तो ऐसी reaction को हम क्या कहते है decomposition reactions एक example और देख लेते हैं यहाँ पर इसका for example 2Fe FeSO4 यह solid ले लिए है मैंने इसको भी जब हम heat करते है heat जब इसको करते है तो हमें मिलता है Fe2O3 solid O3 solid plus SO2 gas plus SO3 gas अब यहाँ पर देखे यहाँ पर reactant क्या है हमारे पास यहाँ पर reactant है हमारे पास 2FeSO4 ठीके reactant कितना है single reactant दिया है यह single reactant है ठीके FeSO4 FeSO4 मतलग एक single compound दिया हुआ हाला कि molecule यह 2 है ठीके लेकिन compound single है FeSO4 ठीके FeSO4 है लेकिन जब हम इसको heat करते है heat करकर देखे हमारे पास reactant दिया था single अब product देखे कितने बन रहे है हमारे पास product देखे कितने बनन रहे है 2 से ज़ादा product बन है 2 या 2 से ज़ादा product अगर बने तो उनको हम कहते है decomposition reaction अगर हमाज ता reactant 1 हो और product 2 या 2 से ज़ादा बने तो उसको हम कहते है decomposition reaction ठीक है इसलिए इस reaction को भी हम क्या कहेंगे decomposition reaction क्योंकि यहाँ पर reactant यहाँ पर single है product हमारे पास यहाँ पर 3 बन गए ठीक है न ऐसी reaction को हम क्या कहते है decomposition reactions तो यह था second type हमारा तो इसके बाद हम आते हैं third type के उपर third type हमारा आता है displacement reactions third type हमारा आता है अब displacement reactions displacement displacement अब इसको देख लेते हैं displacement reaction क्या है पर इसकी definition देख लेते हैं last में इसको समझाओंगा फिर यहां पर ठीक है the reactions पर इसकी definition देख लेते हैं the reactions the reactions in which in which the more active element or group replace the reactions in which the more active element or group replace less active less active element or group are known as are known as displacement are known as displacement reactions तो displacement reaction क्योंको कहेंगे displacement reaction वो बाली reactions होती है जिनमें एक एलिमेंट का एक एलिमेंट के less active less active element या group को कोई दूसरा active element या group replace कर लेता है for example मान लीजिए मेरे पास एक compound दिया हुआ है यह represent करता हूँ पहले मान लीजिए for example A plus यह इस तरह से एक compound ले लीजिए यहाँ पर यह ले लिए मैंने A B मान लीजिए A B मेरे पास कोई एक reactant है ठीक है A B मेरे पास एक reactant है ठीक है A B A B यह था मेरे पास एक reactant ठीक है यह reactant है अभी मान लीजिए यह किसी दूसरे reactant के साथ combine करते है जैसे यह C के साथ combine किये मान लीजिए यह B जो है less reactive है C जो है more reactive है अगर B हमारे पास less reactive होगा और C हमारे पास more reactive होगा तो उस case में क्या हो जाएगा यह जो C है इस B को यहाँ से निकाल देगा इस A के A के साथ पहले तो यह A के साथ चिपका हुआ था यह A ठीक है पहले यह B जो है A के साथ चिपका हुआ था लेकिन अगर C इससे जादा रियक्टिव होगा B से तो यह क्या करेगा इस B को यहां से निकाल देगा मतलब खुद जो है A की AC के साथ fix हो जाएगा और B को क्या कर देगा B को बाहर निकाल देगा ठीक है ऐसी reactions को हम कहते है displacement reaction अब displacement नाम से ही पर लग रहा है किसी की displacement हो रहा है किसी को displace किया जा रहा है ठीक है यहाँ पर देखे यह रिप्लेस हो गया है यह जो है इस reaction को क्या कहते है हम displacement reaction अब इसका example देख लेते है यह तो इसकी representation थी ठीक है अब इसका एक example देते है एक example इसका हम देख लेते है फॉर एकजेंपल एक इसकाश वाले सिंबल में नहीं मनाओ गाए यह थोड़ोग कंभीउज हो जाओ गया सी यू प्लस सी यू एस ओ फोर कॉपर सलफेड जब आइरन को जो है कॉपर सलफेड के साथ कॉपर सलफेड के एकवस solution के बाद यह छोटा लिख लेता हूं है ठीक है एकवस यह है यह सॉलिड है ठीक है यह जो दो कंभाइन करते है तो हमारे पास क्या आता है तो यहां पर करेगा यह FE इस कॉपर को यहां से निकाल देगा ठीक है और खुद जो है SO4 के साथ यह combination में आ जाएगा ठीक है अब यहां देगेगा इसको यह कम रेक्टिव है इसलों इसको यहां से निकाल देगा यह आईरेन ठीक है अब देखें F e सा कमाइन हो जाएगा इसके साथ F E, SO फोर अब इस cu की जगह किस ने ले ली f की ठीक है और cu को क्या कर दिया इसने बाहर निकाल दिया ठीक है तो ऐसी reactions को हम क्या कहते है ऐसी reactions को हम कहते है displacement reaction जिसमें एक more active element किसी दूसरे less reactive element को किसी compound से बाहर निकाल देता है और खुद वहाँ पर जो है fix हो जाता है उसके साथ ठीक है एससे reaction को हम क्या कहते है displacement reaction एक example हम और ले सकते है इसका for example zinc zinc ये भी solid होगा solid plus copper sulfate फिर से इसी को लेते ठीक है iron की जगह मैंने क्या लेका लिया zinc अब फिर से जो ये copper है ये less reactive होता है as compared to zinc बतों zinc जो है ज़्यादा reactive होता है as compared to copper ठीक है इसमें ये क्या करता है zinc इस copper को यहाँ से निकाल देता है और खुद fix हो जाता है SO4 के साथ तो क्या हो जाएगा ZnSO4 plus इसको बाहर निकाल देंगे ये copper ठीक है तो ये ऐसी reactions को हम क्या कहते है displacement reaction जिसमें एक less reactive element को displace कर दिया जाता है ठीक है ना ऐसी reactions को हम क्या कहते है displacement displacement reactions इसके बाद चलिए next चलते है fourth और last जो हमारे पास बचके आप तो चलिए एक example और है जैसे last में एक question भी दिया है इसके उपर ठीक है यहाँ पर book में भी ये एक activity आपको दी हुई है अब यहाँ पर हमने देखा है क्या करना है यह NCRT के book में अगर आप देखो तो एक छोटा सा experiment यहाँ पर दिया हुआ है यहाँ पर आपको क्या कहा गया है कि दो tube यहाँ पर ली हुई है एक tube यह ली है दो ट्यू भी यहां पर ली हुई है ठीक है ये दो ट्यू भी यहां पर ली है और दो कील यहां पर हमारे पास है ये कीलिए है और दूसरी कील यह हमारे पास ये है ठीक है इसके अंदर लेना है हमने copper sulfate का solution इसके अंदर लिया हमने copper sulfate का solution ये हमने copper sulfate यह हैं क्या, copper sulfate का solution, ठीक है, इसके अंदर भी है copper sulfate का solution, इसके अंदर भी है copper sulfate का solution, अब आपने क्या करना है, ध्यान से देखेगा, यह जो copper sulfate, यहाँ पर भी copper sulfate का solution था, ठीक है, अब आपने क्या करना है, यहाँ पर भी copper sulfate का solution था, ठीक है, अब दो कील आपने लेनी है, तेस्ट्यूब लेनी है उनके अंदर copper sulphate का solution डालना है और दो हमने कील लेनी है यहाँ पर दो कील हमने यहाँ पर ले ली ठीक है उसके बाल क्या करेंगे हम एक कील और एक test tube इनको हम अलग रखेंगे यह अलग रखेंगे इनको कुछ नहीं करेंगे ये side में रखेंगे इसको और इसको side रखेंगे ठीक है अब एक keyl को में copper sulfate के solution के अदर डाल देता हूँ ठीक है अब जब आप पहले देखोगे जो इसका color होता है कुछ blue इस सा color होता है इसका ठीक है इसका color होगा blue इस सा थोड़ा थोड़ा नीला नीला कलर होगा इसका ठीक है जैसे ही हम एक कील इसके अंदर डालेंगे जैसे ही हम इसके अंदर कील डालेंगे ध्यान से देखेगा जब हम इसके अंदर कील डालेंगे तो यह सल्यूशन जो है कॉपर सल्फेट का नहीं रहता ठीक है ना सारा का सारा solution copper sulfate का नहीं रहेगा पहले यह कैसा था bluish color का लेकिन जैसे ही इसके अंदर मैं कील डालूँगा तो कुछ समय के बाद अगर मैं देखूँ तो जो यह color होगा यहाँ पर copper sulfate copper sulfate जो यह माँ पर solution था हाना कि अब तो यह copper sulfate नहीं रहेगा ठीक है यह keyl किसे बनती है iron की बनी होती है अब जैसे ही मैं कुछ देर के बाद इसको देखूँगा इस test यह उपा तो मैं देखूँगा तो हम देखते है कि जो bluish color था यहाँ पर यहाँ पर भी bluish था यहाँ पर भी bluish था लेकिन जैसे ही मैंने कील डाले थी तो कुछ समय के बाद मैंने क्या देखा जो ये color है यहाँ पर थोड़ा सा greenish हो जाता है ठीक है ना कैसा हो जाएगा greenish सा हो जाएगा पहले blueish था अब कैसा हो जाएगा ये greenish सा हो जाएगा ठीक है ऐसा क्यूं हुआ ऐसा क्यों हुआ ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि इस कील के अंदर जो iron था ठीक है इस कील के अंदर जो iron था उसने displace कर दिया यहाँ पर देखिए solution किस चीज़ का था copper silvate का solution था यहाँ पर copper silvate का solution था ठीक है इसके अंदर जो iron था इसके अंदर जो fp था इस कील के अंदर जो fp थ उसने जो है, इस copper को यहां से निकाल दिया, जो copper sulfate के साथ जुड़ा हुआ था, और खुद इसके साथ जुड़ गया, ठीक है न, खुद इसके साथ जुड़ गया, मतलब यह solution हमारे पास कैसा हो जाएगा, यह solution हमारे पास कैसा हो जाएगा, यह solution हमारे पास F.E.S.O. 4 भी यहां से इसने सलूइशन से निकाल दिया और खुद कील से जो है यहां पर f heft 104 हो गया प्लस, साथ में क्या गया। कॉपर, जो है बाहर चला गया। और जो यह बाहर निकलेगा कॉपर, इस सलूईशन से कील से निकला एफ़ई वो चला गया बाहर। उसने वो कॉपर सल्पेट के साइए 煮र को उसने बाहर निकाल दिया। अब जो copper उसने बाहर निकाला वो सारा का सारा इस कील में जुड़ता जाएगा, अब जब बाद में इस कील को में निकालूंगा, तो मैं दो चीजह observe करूंगा, जब इस कील को बाहर निकाल दिया जाता है, तो दो चीजे observe होती है वो क्या एक तो इस color का एक तो इस solution का color change हो गया color change की हुआ color change इसलिए हुआ क्यूंकि जो हमारे पास iron था iron की जो kill थी उसने जो है copper sulfate में से copper को बाहर निकाल दिया ठीक है copper sulfate का solution होता है इस ब्लूइश कलर का brown क्यों हो जाती है brown इसलिए हो जाती है क्यूंकि यहाँ पर इस solution से जितना भी copper को बाहर निकाल दिया जाता है iron के दुआरा वो सारा का सारा इस kill के बाहर चिपक जाता है जिसकी बज़ा से यह kill हमें brownish सी feel होती है ठीक है ना इसलिए हमें यह brownish सी दिखाई देगी so यह था एक example displacement reaction का अब आ जाते हम double displacement reaction पर जो last type हमारे पास आता है वो आता है अब हमारे पास double displacement reactions double double displacement reactions D-O-U-V-L double displacement reactions double displacement reactions बाल इसकी definition है इसकी देखे लेते है the reactions the reactions in which the reaction in which reactant exchange in which two reactants in which two reactants in which two reactants exchange ions exchange ions to form, to form, to new products, products are known as double displacement, reactions, our known as double displacement, reactions, so guys, double displacement, Reaction होती है, हमार पास, double displacement, कौनसी होगी, double displacement, वो बाल Reaction होती है, जिनमें mutual Exchange होता है, जिनमें 2 Reactor NET हमारे पास दिये होंगे, और उन दोनो Reactor NET में, और उन दोनो Reactor NET में, Ion का Exchange होगा,れた समें Ion का Exchange होगा, for example, माल लीज़े मेरे पास एक atom मेरे पास, एक molecule मेरे पास ये दिया है, A और B plus, दूसरा हमारे पास दिया है, C और D ठीक है, ये हमारे पास दो रियक्टन दिया यहां से देखेगा, पहले बाले में हमने क्या देखा, displacement reaction, उसमें क्या होता था यहां पर एक होता था, वो जो है यहां से एक atom को बाहर निकाल जाता और खुद वहां पर fix हो जाता था, ठीक है, लेकिन यहां पर क्या होगा, यहां पर दोनों तरफ अदला बदली होगी, यहां पर दो तरफ अदला बदली होगी ठीक है ना अदला बदली होगी यहां पर अदला बदली कैसे होगी यहां पर देखिए अब जैसे A B है यहां C D है ठीक है अब यहां पर क्या हो जाएगा A जोड़ जाएगा C के साथ यहां A जोड़ जाएगा D के साथ मतलब इन दोनों में से किस A के साथ जोड़ जाएगा A ठ प्लस BD हो गया ठीक है अब यहाँ पर देखें क्या हुआ mutual exchange हुआ mutual exchange होगा मतलब B यहाँ से चला गया और यहाँ से क्या चला गया यहाँ से जो है हमारा C चला गया mutual exchange हो दोनों तरफ exchange हो रहा है ठीक है आयां देखें क्या लिखा है the reactions in which two reactants यह दो reactant है एक reactant यह है एक reactant यह दिये ठीक है the reactions in which two reactants exchange iron अब देखें आयन iron जो है हमारे exchange हो रहे है यहाँ आपर कौन-कौन से change हुए कौन-कौन से exchange हुए B और C जो है exchange हो गया यह यहाँ चला गया यह यहाँ चला गया एक्सचेंज हुआ ना mutual exchange हुआ एक जगा से exchange नहीं हुआ दोनों जगा से exchange हुआ तोनों जगा एक्सचेंज हुआ इसलिए इसको कहते है मतलब दोनों जगा displacement हुई यह यहाँ displacement हो रहा है एक displacement यहाँ हो रही है क्योंकि यहाँ पर दो displacement हमें भिल रही है इसलिए इसको कहते है, हम double displacement reactions, ठीक है, इसलिए इसको कहते है, double displacement reactions, ठीक है, यह इसकी representation है, यह इसको आप याद रखना, ठीक है न, मतलब क्या होगा, दो जगा displacement होगी, यहाँ पर displacement हो गरी, यहाँ पर भी displacement हो रही है, ठीक है, हो सकता है, यहाँ भी हो सकती थी, यहाँ भी हो स displacement reaction इसके बाद example देखते हैं इसका example हमने नहीं देखा double displacement reaction का for example na2so4 na2so4 यह हमारे पास है aqus में दिया हुआ aq ठीक है aq plus beryllium chloride यह हमारे पास दिया है यह भी aqus में दिया है aq ठीक है इससे हमें बिलता है b a अब देखें यहां पर exchange हो जाएगा यहां पर देखेंगा यह double displacement reaction का example है यहां पर क्या हो जाएगा यह aqus यहां पर चला जाएगा ठीक है यह aqus यहां चला जाएगा यह aqus चला गया यहां से यहां ठीक है और CL2 चला जाएगा यहां से यहां ठीक है अब देखे एक्सचेंज हो रहा है एक एक्सचेंज यहां हो रहा है एक एक्सचेंज यहां पर रहा है क्योंकि reaction में दो exchange हो रहा है ions के इसलिए इसको हम कहते है double displacement reaction ठीक है यहां पर भी ऐसा ही रहेगा यह solid है यह हमारे पास solid है यह क्या रहेगा हमारे पास यह हमारे पास aqus है ठीक है तो यह reaction भी देखे क्या है यहां पर भी क्या हुआ दो तरफ displacement हुआ दो जगा पर यहां पर ions का displacement हो रहा है ठीक है इसलिए इसको हम कहते है डबल डिस्प्लेस्वेंट रियक्शन ठीक है इसले इनको क्या कहते हैं हम डबल डिस्प्लेस्वेंट रियक्शन सो यह तो थी जेनरल क्लासिफिकेशन इनकी जो हम जेनरल ही देखते हैं कि चार टाइप की हमारे पास डबल यह हमारे पास चैमिकल रियक्शन रहती है ठीक है अब heat के आधार पर हम देखते हैं कि chemical reaction कितने type की होती है, मतलब अगर heat के factor से हम देखें, ठीक है, अब दो type आपको और याद रखने है chemical equations के, एक reaction कुछ reactions को हम कहते हैं, endothermic reactions, और कुछ reaction, दूसरी reactions को हम कहते हैं, exothermic reactions, exothermic reactions, ठीक है, तो यह आपको थोड़ो थोड़ो याद रखना है, क्योंकि यह आपर दिया हुआ आपके स्लेपस में, ठीक है, एक्जो थर्मिक reaction और exothermic reaction, endothermic reactions हम किनको कहते हैं, endothermic reactions, guys, वो वाली reactions होती है, जिन reactions को करने के लिए heat की जरूरत होती है, मतलब जो heat को absorb करती है, ठीक है न, उन reactions को हम क्या कहते हैं, endothermic reaction, या आप ये कह सकते है कि वो वाली reactions जिनको करने के लिए heat की जरूरत होती है उनको हम कहते है endothermic reactions ठीक है endothermic reactions और exothermic reactions कौन सी है exothermic reactions वो वाली reactions होती है जिनके होने के बाद heat release होती है मतलब जब endothermic reactions होती है तो heat release होती है गर्मी release होती है जब endothermic reactions होती है on the other hand जब endothermic reaction हमारे पास होगी तो heat absorb होगी जबकि अगर हमारे पास exothermic reaction है तो heat हमारे पास release होगी तो ये थी classification यहाँ पर हमारे chemical reactions की I hope कि आपको वीडियो पसंद आये होगी मिलते हैं आप next वीडियो में second part में तब तक के लिए good bye